प्राण दुलारी की जय जय श्री राधे।
So it's day second. कहाँ पर?
वृंदावन में।
It's day second in Vrindavan और आज हम कहाँ जा रहे हैं? barsana Radha rani के दर्शन के लिए। तो हमने स्टे कहाँ किया था वरु? हम उनको अपना स्टे दिखाते हैं, आओ। This house, यहाँ हमारा घर है और यहाँ हमने स्टे किया था कल। और आज हम barsana जाएंगे। barsana के बाद हम वापस गुड़गांव चले जाएंगे।
हाँ।
गुड़गांव के बाद हम मुरादाबाद चले जाएंगे, जो कि वरु को जाने का बिल्कुल मन नहीं है, है ना? कोई बात नहीं, जाना पड़ेगा। You can see my outfit.
देखो नीचे कितने सारे Monkeys हैं।
हम्म तो चलिए हमारे साथ barsana. barsana के लिए हम घर से डेढ़ बजे निकले थे और वहाँ पर हम पहुँच गए थे पौने तीन या फिर तीन के करीब, यानी कि रास्ता बहुत ज़्यादा दूर का नहीं है। डेढ़ घंटे में आप पहुँच सकते हैं आराम से, लेकिन आप फास्ट ड्राइवर हैं और आपको जगह की पूरी नॉलेज है, रास्तों की पूरी खबर है, तो आप आराम से पौन से एक घंटे के बीच में पहुंच सकते हैं। लेकिन हम अपनी ट्रिप को एंजॉय करते करते जा रहे थे इन सरसों के खेत के साथ, और ये बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहे थे, हमारी ट्रिप को ज़्यादा एडवांटेजियस बना रहे थे और बहुत सुंदर लग रहा था पूरा शहर, हमें बहुत अच्छा लग रहा था। बस कंसर्न की बात ये है कि नेशनल हाईवे है और इतना ज़्यादा अच्छा नहीं बनाया हुआ, डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा स्लो है। इसी के साथ ही हमने सिटी में एंट्री ले ली है और आप देख सकते हैं अगेन मैं जो कह रही थी कि नेशनल हाईवे है और टूरिस्ट प्लेस है, वैसा ही इनको शहर भी बनाना चाहिए, लेकिन सरकार इस ओर ज़्यादा ध्यान देती नहीं है। ये देखिए प्रेम मंदिर जैसा एक और मंदिर दिखा था हमें रास्ते में, जो कि कीर्ति मंदिर था, और शायद हो सकता है ये प्रेम मंदिर की तर्ज पे ही बनाया गया है, लेकिन ये उतना बड़ा नहीं है जितना कि प्रेम मंदिर है। और अब हमारे ट्वेंटी मिनट्स का रास्ता रह गया है, जैसा कि आप ऊपर बोर्ड पर देख सकते हैं। हमने ऑलमोस्ट अंदर ट्वेंटी मिनट्स का रास्ता कवर कर लिया है और ट्वेंटी मिनट्स बचे हैं यहाँ पर। और इसके साथ ही मैंने ये स्पेशली कवर किया था कि यहाँ पर वाटर पॉल्यूशन कितना है, यानी कि इतनी गंदगी है भगवान के घर में, तो आपके हमारे शहर की बात ही दूर है। सरकार टूरिस्ट प्लेस से इतना कमाती है तो लगाती कहाँ है, ये सब समझ में नहीं आता। और कम से कम टूरिस्ट प्लेस को तो अच्छा बनाना ही चाहिए, जिससे कि लोग और ज़्यादा आकर्षित हो। यही समझकर बना ले कि भगवान के घर को साफ़ रखना है, लेकिन इस ओर ज़्यादा ध्यान दिया नहीं जाता। उसके अलावा आप देख सकते हैं कि हमने ब्रज की गलियों में एंट्री ले ली है और हम भगवान के घर से बस दस किलोमीटर की दूरी पर हैं और बस हमने थोड़ी ही दूर का रास्ता रह गया है हमारा। थाना barsana आप देख सकते हैं और यहाँ पर प्रॉपर आपको गांव वाली फीलिंग आ रही होगी। लेकिन उसके अलावा मेन कंसर्न यही है कि इतना ज़्यादा डेवलप नहीं किया गया है शहर को, जिस हिसाब से टूरिस्ट प्लेस है, इतने लोग यहाँ पर आते हैं, गाड़ियों से आते हैं, बड़े बड़े व्हीकल से आते हैं, लेकिन इसको इतना ज़्यादा डेवलप नहीं किया गया है। अभी भी बहुत सी सड़कें ऐसी हैं जो कि रह गई है बनने से, कच्चे रास्ते हैं। और मंदिर का रास्ता बस दस मिनट की दूरी पर है हमारा। बहुत सारा हमने रास्ता कवर कर लिया है, अब बस इंतज़ार नहीं हो रहा। आपको ऊपर चोटी पर शायद यहाँ से नहीं दिख रहा हो, लेकिन मैंने यहाँ से कवर किया था।
अब चढ़ाई है।
यहाँ से मंदिर छोटा सा दिख रहा था, लेकिन दिख रहा था। और यहाँ पर चढ़ाई हमारी स्टार्ट हो गई है। चढ़ाई उतनी नहीं थी, मैं आपको सही बताऊँ तो, जितनी हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, क्योंकि यहाँ पर दीदी पहले आ चुकी थी, उन्होंने बताया था चढ़ाई काफ़ी है यहाँ पर। लेकिन हम दूसरे रास्ते से आए थे और अब हम पार्किंग की साइड जा रहे हैं। आप यहाँ से पूरा शहर देख सकते हैं, कितना खूबसूरत है। नीचे पूरा वृंदावन है। और इसी के साथ ही शाम के साढ़े तीन बजे के अराउंड, पौने चार बजे के अराउंड का समय हो रहा है और भगवान के पट खुलेंगे साढ़े चार बजे।
वाह, यहाँ से कितने सुंदर दिख रहे हैं पहाड़। वाह,
तो ये उसके साथ ही आप ये देख सकते हैं कि गाड़ी चल रही है, लेकिन लोगों को आइडिया नहीं है, फ़ोटो खिंचवाने के चक्कर में इधर से उधर।
तो इस साइड चली क्यों रहे हैं, ये समझ में नहीं आ रहा।
और जब कुछ दुर्घटना हो जाती है तो लोग फिर ये बोलते हैं कि गाड़ी चलानी नहीं आती और ख़ुद रास्ते के बीच में आ जाते हैं।
अरे तो साइड में होके चलो ना, एकदम मोड़ पे तो क्रॉस कर रहा है पागल।
कुछ भी चल रहा है। और इसी के साथ ही बस आप पहुंचने वाले हैं और पार्किंग की तरफ हम जा रहे हैं, यानी कि पहले हम पार्क करेंगे गाड़ी को और उसके बाद हम मंदिर में एंट्री करेंगे।
क्रॉस भी तो वहीं से कर रहे हैं बेवकूफ इंसान, ना दाएं देख रहा ना दाएं।
और आप बने रहिए व्लॉग के साथ, क्योंकि व्लॉग बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। हमने बीच में बहुत सारी एक्टिविटीज़ करी थी, वो सब आप आगे देखने वाले हैं। और इसी के साथ ही बस हम बस अपनी गाड़ी पार्क कर दें, तभी हम फटाफट से निकलते हैं मंदिर के लिए। हमने पर्ची ले ली है और बस अब पार्किंग ही बाकी रह गई है।
जयपुर की याद आ गई।
बाकी आप यहाँ पे देख सकते हैं पकौड़ी वगैरह यहाँ पे बनती हैं, काफ़ी टेस्टी होती हैं।
ऐसे ही ऐसे हो गया।
हमने लौट कर खाई थी और जब हम वहाँ से दर्शन करके आ गए थे। ये भी इन्होंने टीले पे बना रखा है पार्किंग एरिया। अंदर जाने की इस टाइम अनुमति इसलिए नहीं थी क्योंकि अभी मंदिर के पट ओपन नहीं हुए थे। उसी के साथ ही अब हमने मंदिर में एंट्री कर ली है परिसर में, यानी कि अभी मंदिर में एंट्री तो नहीं हो रही थी क्योंकि इस टाइम पे चार नहीं बजे थे और बस चार बजे से एंट्री होनी स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं भगवान से रिलेटेड हर सामान मिलता है। उसके अलावा खाने पीने की चीज़ें भी यहाँ पे सब उपलब्ध रहती हैं। और यहाँ पर दीदी मेहंदी लगवा रही थी तो हम सब ने मेहंदी लगवाई। हम लोग पीछे थे दरअसल, बाकी सब लोग आगे थे। और यहाँ पर छापे वाली मेहंदी लगती है क्योंकि मैंने आपको बताया अभी Radha rani के घर जा रहे हैं तो मेहंदी श्रृंगार करके जाएंगे। श्रृंगार तो ऑलरेडी हम लोगों ने किया ही हुआ था <laughs> और मेहंदी भी लगवा ली, तो सब कुछ कंप्लीट हो गया। यहाँ पे मैंने दोनों हाथों पर मेहंदी लगवाई थी और पैरों पे मेरे ऑलरेडी लगी हुई थी तो मैंने मेहंदी नहीं लगवाई थी, बस दीदी ने लगवाई थी। और ये हमारी बेबी ने भी मेहंदी लगवा ली है छोटे छोटे हाथों पर अपने। और इसी के साथ ही आप देख सकते हैं कितने सुंदर सुंदर यहाँ पर ये चीज़ें जो होती है ना, छोटी छोटी चीज़ें, ये बहुत ज़्यादा वाइबिंग होती हैं। आप किसी भी आ, मंदिर जैसे परिसर में जाएं तो ये सब चीज़ें जो होती हैं, जहाँ छोटी छोटी ये मंदिर, माला, और भगवान की वस्तुएं, भगवान के वस्त्र, ये सारी चीज़ें होती हैं, ये बहुत ज़्यादा ऐड ऑन कर देती हैं जर्नी को। और बीच बीच में छोटी छोटी मठियाँ थी, हमने सब कुछ कवर किया था। और मंदिर हमने जाने से पहले ही बीच में ही प्रसाद मिला था, तो मम्मी ने पहले ही प्रसाद ले लिया था।
प्रसाद दिखाओ।
और मम्मी ने देखो ये दबा लिया है प्रसाद अपना।
मम्मी छुपा बैठी है जिससे कि बंदर बंदर ना ले जाए।
छुपाए बैठी है बंदर की वजह से, बंदर की वजह से।
मम्मी कंगन मिल रहे हैं, हैं लौटते में लेंगे।
फिर लेंगे लौट के, लौट के। हम्म देख लो।
और यहाँ से आप देख सकते हैं पूरा वृंदावन नीचे घाटी में, और हम ऊपर हैं Radha rani के पास। और आसपास इतनी सारी चीज़ें मिल रही थी घर को सजाने की। भगवान के घर से हमने लिया था सामान, और लेकिन यहाँ से नहीं लिया था, हमने पहले ही ले लिया था क्योंकि हमने ख़रीद के फटाफट से हमें निकलना था, क्योंकि टाइम से साढ़े चार बजे करेक्ट पहुँचना था, क्योंकि बहुत ज़्यादा रश हो जाता है। और बस आपको मंदिर दिख गया, बस अब हम एंट्री लेने वाले हैं। उसके अलावा बिल्कुल हमने टीले पर पहुंचकर मंदिर के बराबर से ही मैंने ये पूरी रिकॉर्डिंग ली थी। यहाँ से आप पूरा वृंदावन देख सकते हैं, कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है देखने में ही। बस जो चीज़ की कमी है वो है डेवलपमेंट।
बता दो यहाँ पे, ये बताएंगे यहाँ पे फोन अपना।
हाँ बताइए,
अपने फोन, चेन, पर्स पर्स संभाल कर रखें, अपने आप को संभाल कर अपने आप को भी संभालें।
अपना हादसा भी बता दो।
हाँ, मेरी चेन निकल गई थी होली की भीड़ में, पता नहीं चला क्योंकि बहुत खतरनाक भीड़ थी और वो गले में थी और पता ही नहीं चला वहां से कहाँ गई।
Stay away from chotas,
मेरा बाल चुरा के ले गए थे, मेरे बाल चुरा कर ले गए थे लास्ट टाइम।
stay away from bal chotas here.
और बस अब से दो मिनट के अंदर हम मंदिर के अंदर एंट्री लेने वाले हैं। उससे पहले हमने प्रसाद वगैरह लिया था और जीजा जी ने और दीदी ने, क्योंकि हम लोग पहले ही प्रसाद ले चुके थे पहले वहाँ से ही, यानी कि स्टार्टिंग से ही जहाँ पर प्रसाद मिल रहा था, तो हमने तो प्रसाद लिया नहीं था। यहाँ से चुनरी वगैरह ले ली थी Radha rani की, और यहाँ पर सब टीके वगैरह लगवा रहे थे, चंदन टीके। जाने से पहले पूरी तैयारी के साथ गए हैं हम लोग। और बस दो मिनट के अंदर अब हम बस पहुँचने वाले हैं अंदर। और अंदर क्योंकि बिल्कुल भी मोबाइल रेस्ट्रिक्टेड है, इस वजह से हमने पहले से ही सारी रिकॉर्डिंग्स कर ली हैं। और अंदर का मेन हम आपको नहीं दिखा सकते, Radha rani के दर्शन आप नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ पर बैन है, मोबाइल वहाँ पर छीन लेते हैं। इसलिए बस अब काउंटडाउन स्टार्ट हो गया है, five four three two one.
और अब बस थोड़ी सी ही देर में तीन चार मिनट के अंदर साढ़े चार बजने वाले हैं और यहाँ पर ये लोग फ़ोन छीनने वाले थे बस, तो मैंने अब फ़ोन अंदर रख लिया था। अच्छा नहीं लगता फालतू टोका टाकी करें। और उसके अलावा यहाँ पर बंदर भी थे, भीड़ भाड़ भी काफ़ी थी, तो हमने अपना इम्पोर्टेंट सामान सारा रख लिया था। जैसे कि आपको दीदी ने बताया कि यहाँ पर काफ़ी चोरी चकारी हो जाती है, सब अपने सामान के स्वयं जिम्मेदार हैं।
राम दुलारी की जय जय श्री राधे।
तो पट ओपन होने के बाद हम बाहर आ गए थे। फिर दर्शन करने के बाद यहाँ पर परिसर में बाहर से यहाँ पर अंदर फ़ोटो लेना मना थी, तो मैंने बाहर परिसर का ले लिया था आप लोगों को दिखाने के लिए। और यहाँ पर हमने फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक कराई। मेमोरेबल डे था हमारे लिए, बहुत अच्छी जर्नी थी। और इसी के साथ ही अब हम बाहर आ गए। ये देखिए Radha rani रसोई, यानी कि यहाँ पर निःशुल्क प्रसाद मिलता है। और प्रसाद ले लिया था हमने एक पत्तल में और उसके बाद ही हम आगे बढ़े। और बस अब हमें निकलना है, शाम हो गई थी, धुंध आने वाली थी, मिस्ट हो रही थी बहुत ज़्यादा। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा धूप तो थी लेकिन हल्की हल्की मिस्ट भी आने वाली थी। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा सुंदर सुंदर भगवान के वस्त्र मिल रहे थे, तो मम्मी ने सोचा थोड़ा बहुत देख लेते हैं, लेकिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आया उनको, तो उन्होंने लिया नहीं। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि हमने यहाँ से दो तुलसी की माला और एक चंदन की डिब्बी ली थी। उसके अलावा एक मुझे नेक पीस अच्छा लगा था, मैंने वो भी लिया था यहाँ से, काफ़ी अच्छा लग रहा था यहाँ पर। और अब हम पार्किंग एरिया से निकल चुके हैं और बस थोड़ी ही देर में हम barsana क्रॉस कर देंगे। लेकिन ये जर्नी मैं आपको ओवरऑल बताऊं हमारे लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल थी, क्योंकि मैं तो पर्सनली शादी के बाद ही आई हूँ barsana, इससे पहले मैं कभी barsana नहीं आई। और पहली बार में ही Radha rani के दर्शन हो गए इतने पास से, बहुत अच्छा लगा। यहाँ से जाने का मन नहीं कर रहा था क्योंकि बहुत यहाँ पर अच्छा लग रहा था, लेकिन जाना तो था ही। तो अब हम उतरते हुए बस वृंदावन से होते हुए सीधे गुड़गांव निकल जाएंगे। बीच में एक हाईवे आया था, ये ऐसे तो बहुत हाईवे आए थे, आप देख सकते हैं कितना अंधेरा है मेन हाईवे पर। नेशनल हाईवे निन्यानवे था ये, तो वहाँ पर शायद निन्यानवे ही था if I am not wrong. तो वहाँ पर यहाँ पर देखिए कितना ज़्यादा अंधेरा है। इस चीज़ की ओर गवर्नमेंट को कितना ध्यान देना चाहिए। टोल टैक्स वगैरह सब ले लेते हैं, लेकिन इन सब चीज़ों पर ध्यान नहीं देते। एक बार रोड बनवा के छोड़ दी, फिर उनको कोई आइडिया नहीं है कि वहाँ पर रोशनी है भी या नहीं। इतने सारे हैवी व्हीकल्स वहाँ से पास आउट होते हैं। इसके अलावा हमने जब गुड़गांव जा रहे थे तो अरावली हिल्स के साइड की रोड ले ली थी, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि नीचे पूरा गुड़गांव है। बस हमारे यहाँ से टेन किलोमीटर्स रह गया है मेन सिटी। और इसी के साथ ही इस व्लॉग को भी रैप अप करने का टाइम आ गया है। आप कमेंट सेक्शन में फटाफट से कमेंट करिए और बताइए कि आपको हमारे व्लॉग का सबसे अच्छा पार्ट कौन सा लगा। वैसे तो हमारा पूरा व्लॉग ही बहुत अच्छा था। उसके अलावा लाइक शेयर कर दीजिएगा वीडियो को और नेक्स्ट व्लॉग तक बने रहिए। Bye bye.